हेलो स्टूडेंट्स यूट्यूब टेना शोशो क्लासी स्विच तो अड़ा स्वागत है आज असी अपने इस वीडियो विच बीए थर्ड समेस्टर दे पंजाबी इलेक्टिव दे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्विश्चन्स डिसकस करन जा रहे हैं पंजाबी इलेक्टि तो इलाबा आप तोह नो बाकी सारे सब्जेक्ट्स दे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्विश्चन्स दे बनाएगई हैं जिसने विच बहुत थोड़े पार्ट ही लए गई है क्योंकि पंजाबी इलेक्टिव दे विच बहुत वाइड स्लेबस हुन्दा है तांकि तो भी पेपर आ सकदा हुन्दा है जिसने विच सब्तो पहला काव टोटेज में दित्ते गई है यह बहुत काट मातराच दित्ते गई है एसे लही तो अनू दस्या जावेगा कि केड़ने तो अनू कभी करने चाहिए है एसे पेपर दे समा तिन कांटेदा हुएगा मैक्सिमा माक्स 90 होनगे सब्तो पहला नोट दित्ता जाएगा प्रशना दे उत्तर टुक में होने चाहिए हैं सारे उत्तर प्रशन पत्तर दे उनसार करमबार हाल किते जान एस दे विचे तो अड़ी बुक है मद काल दी चौन वी कवीता एस दे विचो 25 माक्स दा आना तो अड़ा पिपर फिर है सफर नाम में दा अधियान एस दे विचो भी 25 माक्स दा पंजाबी साहित दा इतियास 20 माक्स दा पार्ति काविशेश्थर दे विचो 10 माक्स मद्धकाली पंजाबी कावरंग जो के डॉक्टर योगराज अंग्रिश द्वारा संपादित किती गई है ए पप्रिकेशन ब्यूरो पंजाब युनिवेस्टी चंडीगडवलो परकाशीत है एससे बीच गुरु नानक देव जी शिरीगुरु अर्जन देव जी शिरीगुर अते पगित रविदास एहे कभी जड़े शामल किते गई है एससे बीचों परसंग सहत व्याख्या दो वीचों एक तो अनों पुछी जाएगी एक तुसी करनी होएगी दो दितिया जान गिया एसनी जादा संबाव ना जे गल करिये चार गुरु है अते दो पगत है ता एस दे विचों चार गुरु है जड़े इना दिया कवितामा एना नों बहुत चंगी तरह याद कर लो एस चारा दे विचों कोई ना कोई जरूर आएगी और पगत कभीर ते पगत रविदास इना दे विचों एक कॉन दी संभावन है पर जे तुसी कल्ले पगत करोगे ता एह रिस्की हो जाएगा तो एस करके चारे गुरुवानियां जिन्नियां भी तो अड़े इस लेबस दे विच है यह सारे अनों बहुत चंगी तरह तुसी त्यार कर लेना है पिछले वार तो अनों एहे जड़े के पहला पेपर होई है उस दे विचे ए वाले जड़ियां सत्रा आया हुई है जिमें के जी जन्त सब सरन तुमारी सरव चिंत तुद पासे जो तुद पावै सोई चंगा एक नान की अरता से एस तो इलावा लाखन गारे वजजन आमों सामने राकश रणूना पजण रोहे रोहे ले सीहा वांगू गजण सब्बे सूर में तंतन कैबर और कबीर गरबना कीजिए उच्चा देख अवास आज कलेपों लेटना उपर जाम्यकास के बीटी दे सलोक दे विचो है अगे है एस दे विचो तुसी चारे गुरुआं दे जिन्ने वी तो अड़ी बुक दे विच है ओ सारे तुसी कर लेना है उस दे विचो एक जरूर आ थीम सपष्ट करन लई किया जावेगा एहे दो नमबर दा होएगा और सौरी दो नमबर दा नी दो तो आनू पुछे जानगे एक तुसी करना होएगा पंदरा नमबर दा होएगा जिमे के वन्ज करो वन्जारियों गुरु नानक देव जी था बिच बोलड़ा जी गुरु नमबर दा सारा कारलाने ओ ता ओदे विचो एक पक्काई आई जाएगा पंदरा नमबर दा एहे ओस्तो बाद है दुनिया एक महल है सफर नामा पुस्तक दे अधा आरते तो अनूपर मुक थामा ते कट नामा दे वेरवेस वन्दी प्रशन दित्ते जानगे तो पुछे जा एह भी पंदरा नमबर दा होईगा जिमे के एस तरह पुछे जा सकते हैं योरूप दा कश्मीर स्विच्जर लैंड कांड़ दा सार लिखो एथे स्विच्जर लैंड स्पेलिंग गलत हो गया है टाइपिंग टाइम पूरो वल मेरा पहला सफर कांड़ दा सार अपने एस तो लावा वी तो अनू जीड़ा है किसे वी कांड़ दा सार लिखन लिए है गया जासकता है टा एलंब इता बहुत चंगी तरह त्यार कार लेँ एस दे वीचो तो अनू मैं ए नी पक्का दा सकती के केड़ी या तौन उनू any question इस दे वीच्जर पुछ्जय कांड जा स दे संखे पुत्तर लिखो एहे प्रेशन जड़े है काब संग्रह अते सफर नाम में दोना देविचों में लाके पुछे जानगे आठ प्रेशन तो अनुदित्ते जानगे पांजदा तुसी आंसर दसन है दो दो नंबर दे एहे कोश्चन जोनगे इस तरह दे हो सकते हैं बाक तो ही एक कोश्चन जड़े त्यार हो जानगे इसे तरह सफर नाम में देज़े दो करोंगे उत्तों ही शौट कोश्चन अपने आप तो अड़े त्यारी होंदी रहेगी एदे विछ ये वणज करो वनजारियो शब्द दा विशा की है कबीर जी किस जातनाल सपन्दित सन कुदरत पफ़ खंड़ना दी आरती के में उतार रही है माटी मेतन पायो शब्द दा विशा की है इंदर दुरगा दी शर्न विचके आईया पगत कबीर जी दी किनी पानी गुरु ग्रांट साइबिच दर्ज है हरनी होमा बन वसा कविता दा विशा की है हिंदू तुरक कहां ते आए शब्द दा केंदरी पावली हो बगदाद दे लोक के होजे है हन लेखक ने अली अकबर नो की दिता तकिया किस नो आख दे हन लेखक ने कमान अफसर नो की उत्तर दिता श्राबी आदमीनों लेखक बारे कीप लिखाविया एक सु बाग मिलने कांड विच लेखक ने की दस्या यूनिवरस्टी शेयर बारे संखेप जान करी दियो यंग स्टोन शेयर बारे तुसी की जान दे हो बसरे दी इतिहासिक ते मितिहासिक महां अन्ता दसो तकि य लेखक परदेश वीच पेटाल जानबारे की कहनदा है ता एक कोश्चन इस तरह दे कोश्चन तो आनो पुछे जानगे पिपर दे वीच हो सकद है इस ते वीचों आ जावे लेकिन इस तरह दे कोश्चन जड़े या उनना दी त्यारी तुसी कार लेओ एक ता कवितावाँ दे केंदरी पाव जड़े ओ ते एक वीच आवस्तु ए तो आनो इस नालस पंदे ती कुश्चन ज़रूर आएगा अगे है किसे चार प्रशना दे उत्तर लिखो ए जड़ा होएगा गुर्मत ते पक्ती काव दे विच्चो पंजाबी साहित दा इते हास गुर्मत काव ते पक्ती काव एदे विच्चो संख्ये पुत्रा वाले प्रशन जड़े तो आनो पुछे जानगे छे विच्चो चार दा तुसी आंसर देना होएगा पांच पांच नमबरां दे ए होन गे एस नाल सबंदित गुर्मत कावदा वीडियो बनेया होया तुसी उत्थों भी त्यारी कार सब दे हो लॉंग कोश्चन दे तौर्तियों करवाया गया ओस दे विचों ही शौट कोश्चन से हे निकलान गे पंजाबी दिया अध्यात्मिक वारां उपर नोट लिखो गुरु नानक देव जी दिया रचनावा दिया विशेष्टामा दसों नेक्स्ट है आद गरांत वीच केड़े केड़े पकतां दी बानी दर्ज है पंजाबी दिया अध्यात्मिक वारां उपर नोट लिखो गुरु गोविन सिंग जी दे गुर्मत कावनो की दिर है इहे गुर्मत काव दे पकती काव दे विचों क्वेस्टन्स इस दे विचों भी आ सकते हैं बाकी होल भी क्ेस्टन जड़े ओ बन सकते हैं उस्तो बाद है पार्ति कावशेस्तर दे विचो मुढ़ी जान प्षान जिस दे विच रास संपर्दाई बक्रोक्ती संपर्दाई एना दे तो अनू दो प्रशना दे विचो एक करह लेकिया जावेगा दा संकदा होएगा एस दे विच रास संपर्दाई बारे तुसी की जान दे हो पाव विपाव अनुपाव संचारी पाव ते स्थाई पाव बारे जान करी दे हो वक्रोक्ती संपर्दाय बारे तुसी की जानते हो पाव की हुंदे है रस्दी उत्पती विच एना दी कीपू मिका है एना नू चंगीतरा कार ले हो एना दे विचो ही तो अड़ा एक कोशन पक्का आजेगा नेक्स्ट है पिजन पाशा, व्यक्ती पाशा, करियोल एहे टैन वाक्स दे है इस तरह दे नाल एहे तो अड़े पूरे स्लेबस दे अकॉर्डिंग मोस्ट इंपार्टेंट कुश्चन दे त्यार किते गई है एथो तुसी अपनी त्यारी कर सकते हो इस दे लिए सफर नाम में दे तो अनू सारा ही करना पाईगा मध काली पंजाबी कावरांग पूस्तक दे विचो गुरुआं दे जिनने भी तोड़े गुरुबानी दत्ती गई है कविता जिसनू कह सकने आए थी ता ओ तुसी सारी करनी है गुरुआ बाली ठीक है तो इस टागना तो उसी अपनी त्यारी कर लो बेस्ट आफ लख बाकी कोई सुझेस्ट करना चाने हो जरूर तुसी कमेंट बॉक्स दे विच कमेंट कर सकते हो कोज सूडन्स कहन दे है कि सानू इसे कवितावा लबबन ली बहुत टाइम लग जाना है झालम्स क कर सकते है